Hello students, welcome back to Sandipani educational academy. हमने हमारे लास्ट वीडियो में जो हमारा यूनिट था वो कंप्लीट कर दिया था। अब हमारा नेक्स्ट यूनिट है वो हम हमारे नेक्स्ट वीक में स्टार्ट करेंगे, ठीक है। इसीलिए मैंने इस वीक में नया यूनिट नहीं लिया है, उसको हम नेक्स्ट वीक से स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर की, इस यूनिट की जितनी भी एक्सरसाइज है उसको आपको एक बार समझा देती हूँ कि कौन सी एक्सरसाइज में आपको क्या करना है। इसकी एक्सरसाइज थोड़ी ज़्यादा है, यूनिट हमारा बड़ा था तो इसकी एक्सरसाइज ज़्यादा है, तो मैं आपको उसकी एक झलक दे देती हूँ कि कौन सी एक्सरसाइज में आपको क्या करना है। फिर आपको इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, तो वो पीडीएफ फाइल में से आपको स्टडी करके नोट में सारी एक्सरसाइज को लिखना है और उसको अच्छे से स्टडी करना है। तो पहले देख लेते हैं कि हमने हमारी जो यूनिट है उसमें क्या देखा। तो हमारे यूनिट का नाम था वर्किंग टुगेदर, यानी कि साथ में काम करना। तो उसका शॉर्टली आपको एक मैसेज दे देती हूँ, शॉर्टली आपको उसकी झलक दे देती हूँ। तो जो आइलैंड द्वीप है वहाँ पे एक फैमिली गई हुई है, तो वहाँ पे वो फैमिली पट्टे लकड़ी से कैसे उनका घर बनाते हैं, कैसे साथ में मिलके सब काम करते हैं और कैसे उनका घर बनाते हैं और घर को नाम देते हैं, तो उस हिसाब से ये यूनिट लिखा गया है। तो हस्बैंड वाइफ है, दो बच्चे हैं, जो बच्चे हैं उनका नाम है फ्रिट्स एंड इर्नेस्ट, यहाँ पे आ गया है, ठीक है, हमारे यूनिट में। और जो वाइफ है उसका नाम है एलिजाबेथ। तो वो लोग ऐसे गए हुए हैं, सारी तैयारी करते हैं, नदी किनारे जाते हैं वो लोग, वहाँ से लकड़ी पट्टे ये सब लाते हैं और लेके जब आते हैं तो शाम का टाइम हो जाता है, तो वो लोग उनका जो कुत्ता है उसको आगे रखते हैं ताकि जंगली जानवर से उनको प्रोटेक्शन मिल सके। जैसे ही कुछ दिखता है तो वो कुत्ता भौंकने लगता है, तो वो लोग अवेयरनेस हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देखा कि एकदम से बड़ा दिन जाने के बाद वो लोग डिनर करते हैं। ऐसे रात को उसकी जो वाइफ है उसने चीज़ बटर से जो बनाया होता है बाउल, वो सब लोग खाते हैं। पिक्चर्स में देख सकते हैं आग लगाई हुई है। आग क्यों लगाते हैं? क्योंकि जंगली जानवर आ नहीं सके, उससे उनको रक्षण, उससे उनको प्रोटेक्शन मिले, इसीलिए ऐसा करते हैं। उसके बाद देखा कि वो लोग कैसे बनाते हैं, तो फोर दीवार का डिस्क्रिप्शन हमने देखा कि एक दीवार, दो दीवार तो लकड़े की बनाते हैं, एक दीवार पेड़ की होती है और चौथी दीवार वो लोग खुली रखते हैं ताकि जो द्वीप है उसमें जो समुद्र है वो समुद्र की ताज़ी ताज़ी हवा आ सके, वो फ्रेश हवा उनको मिल सके, इसीलिए खुला रखते हैं। ये सब कुछ बनाने में उनको कई सारे दिन लग जाते हैं, पर लास्ट में उनको रिज़ल्ट अच्छा मिलता है। फिर वो लोग आइलैंड में जितनी भी जगह वो लोग विज़िट करते हैं वो सारा की वो लोग लिस्ट बनाते हैं और क्या नाम देते हैं इसका, सेफ्टी बे। क्यों सेफ्टी बे नाम देते हैं? क्योंकि जब वो लोग भागने वाले होते हैं तब वो उसको ये जो बे है, जो खाड़ी है, जब वो लोग भागने वाले होते हैं तब उनको थैंकफुल, उनका आभार मानते हैं कि वो लोग उनको बचाते हैं ऐसे, तो इसीलिए उनका नाम सेफ्टी बे रखते हैं। और फिर वो लोग अपने भगवान की, भगवान अपने गॉड के प्रे करते हुए उनके सेफ्टी के लिए और उनका जो आइलैंड में जो घर है उसके सेफ्टी के लिए वो लोग प्रे करते हैं। तो ये था हमारा यूनिट थर्ड, ठीक है। उसका हमने पूरा अच्छे से स्टडी कर लिया, उसका शॉर्टली आपको समझा दिया। अब चलो एक्सरसाइज में क्या आता है वो देख लो। फर्स्ट एक्सरसाइज है व्हाट डिड यू लर्न, उसमें फर्स्ट है ट्रू और फॉल्स लिखना है। उसके बाद है कि ऊपर जो हमें आंसर दिया गया है वो क्विस, किस क्वेश्चन का आंसर है उसको हमें जिसका हो उस पर राइट टिक करना है। चलो उसके बाद जो क्वेश्चन आंसर है तो ये थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स में क्वेश्चन आंसर लिखने हैं। इसका hundred to one twenty words में लिखना है, इसका one fifty to twenty word, two hundred words में लिखना है। उसके बाद का है व्हाट वुड यू राइट, कि लिखना क्या है। तो फर्स्ट है paragraph writing. Imagine that natural calamity has struck a place near you, write twenty, uh, two hundred word a paragraph on how would you, uh, contribute to the situation upheld and rehabilitating the victims. कि, uh, यहाँ पे जो पैराग्राफ दिया गया है उस पे हमें टू हंड्रेड वर्ड्स लिखने हैं। उसके बाद है फैक्चुअल डिस्क्रिप्शन, तो यहाँ पे जो दिया गया है उसके ऊपर डिस्क्रिप्शन हमें लिखना है। उसके बाद है व्हाट डू यू से, तो स्पीकिंग स्किल से या लिसनिंग स्किल से इसको आपको अच्छे से स्टडी करना है। इसमें अंदर क्या लिया गया है उसको आपको स्टडी करके लिखना है। उसके बाद है what's the grammar behind it. Grammar में डिफिनाइट एंड इन, इनडिफिनाइट आर्टिकल्स है, यानी कि इनडिफिनाइट आर्टिकल्स में आएगा ए और एन, कि ए का यूज़ कहाँ पे होता है, एन का यूज़ कहाँ पे होता है, वो सब कुछ आपको यहाँ पे एग्जाम्पल करके दिया गया है। और डिफिनाइट आर्टिकल का मीनिंग होता है द, तो उसका भी यूज़ कहाँ पे होता है वो सारा आपको डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया है। तो ए, एन और द उसका कहाँ पे कैसे यूज़ होता है उसके ऊपर यहाँ पे आपको टेन ब्लैंक्स दी गई है, वो ब्लैंक्स को आपको ये आर्टिकल को यूज़ करके इसको फिलअप करना है, ठीक है। उसके बाद का पैराग्राफ दिया गया है, उस पैराग्राफ में भी ए, एन और द मिसिंग आ रहा है, तो कौन सी जगह पे कौन सा आर्टिकल आएगा वो आपको लिख के पैराग्राफ फिर से, अ, करेक्ट प्लेस में लिखना है, ठीक है। उसके बाद का है व्हाट्स द गुड वर्ड, तो यहाँ पे पूरा आपको दो एक्सरसाइज दी गई है व्हाट्स द गुड वर्ड में, तो उसको अच्छे से स्टडी करना है और इसका क्या मीनिंग क्या होता है सब कुछ आपको दिया गया है। कंपाउंड वर्ड है यहाँ पे, डिक्शनरी यूसेज सब कुछ दिया गया है, तो आपको अच्छे से स्टडी करना है और नोटबुक में इसको लिखना है। तो ये सारी एक्सरसाइज की आपको एक झलक दे दी कि आपको क्या करना है। और इसके बाद का जो हमारा फोर यूनिट है वो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे।